बैंक का यहाँ पे ऑफिशियल नाम आपको लिख देना, लिखा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ऊपर की ओर लिखा।
तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे बहुत आसान तरीके से अपने SBI बैंक अकाउंट में internet banking की जो फैसिलिटी है उसको आप इनेबल कर सकते हो। देखिए, सबसे पहले तो फ्रेंड, अगर आप कोई भी फॉर्म फिल करोगे तो उसके लिए आपको किट नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। किट नंबर कहाँ से मिलेगा, उसके लिए फ्रेंड आपको करना क्या है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है SBI बैंक की S B I dot co वाली डॉट इन वाली, तो फ्रेंड उस पर आपको जाना है और वहाँ पर internet banking के लिए वहाँ पर ऑप्शन आएगा। जैसे फ्रेंड आप वहाँ पे ओपन करोगे internet banking को, तो जैसे ही आप वहाँ पर रजिस्टर्ड करोगे अपने मोबाइल नंबर से, तो वहाँ पे आपको एक किट नंबर मिलेगा। उस किट नंबर को फ्रेंड आपको कॉपी कर लेना है, कहीं पर लिख लेना है अच्छे से, और उसके बाद फ्रेंड फिर आपको जाना है अपने बैंक। फ्रेंड जैसे ही आप अपने बैंक जाओगे तो वहाँ पर आपको एक फॉर्म लेना है जिसको हम बोलते हैं कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म। ये वाला फॉर्म फ्रेंड आपको ले लेना है। इस फॉर्म को हम बोलते हैं कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म। ये फॉर्म आपको मिल जाएगा बैंक से ऑफिशियल तरीके से, और इस फॉर्म को आपको फिल करना है। कैसे फिल करना है ये वीडियो मैंने आपको आगे बताया हुआ है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ये भी आपको बताया हुआ है। प्रॉपर वे में फिल करने के बाद ही आपको करना क्या है, इस फॉर्म को सबमिट कर देना है। तो उसके बाद कुछ ही टाइम के बाद आपकी जो internet banking जो सर्विस है 24 घंटे के अंदर या फिर कह सकते हैं एक दिन के अंदर, दो दिन के अंदर, वो बैंक ब्रांच पर डिपेंड करता है कि वो आखिरकार आपके internet banking है वो कितने समय में activate कर रही है। तो फ्रेंड आज की वीडियो बहुत नॉलेजफुल होने वाली है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप लोगों के लिए, इसलिए मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट बैंक के रिगार्डिंग मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड आपको अपने SBI बैंक में internet banking को activate करने के लिए सबसे पहले आपको SBI की जो ऑनलाइन वेबसाइट है ऑफिशियली, उस पर जाके आपको आपका किट नंबर जो है वो फाइंड आउट कर लेना है। किट नंबर आप जैसे रजिस्टर करोगे तो आपको वहाँ पे ऑफिशियल तरीके से बैंक आपको एक किट नंबर दे देगा। उस किट नंबर को फ्रेंड आपको कॉपी कर लेना है या फिर कह सकते हो कहीं पर लिख लेना है किसी भी पेज पे। उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या होगा, ऑफिशियली एक फॉर्म को फिल करना होगा जो कि आपके सामने है, जिसको हम बोलते हैं कस्टमर रिक्वेस्ट फॉर्म। इस फॉर्म को फिल करने के बाद ही फ्रेंड जब आप इसको सबमिट करोगे अपनी बैंक ब्रांच में, तब जाके आपके internet banking की जो सर्विस है वो ऑफिशियली activate हो जाएगी और आप internet banking का इस्तेमाल कर पाओगे। तो फ्रेंड इस फॉर्म को कैसे आपको फिल करना है, कौन-कौन से इसमें डॉक्यूमेंट लगाने हैं, आज की वीडियो में आपको प्रॉपर बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है। फ्रेंड सपोर्ट कर लो यार, आप लोग सपोर्ट नहीं करते हो, चुपके से वीडियो देख लेते हो। मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ, बैंक जाता हूँ, फॉर्म लाता हूँ, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत परेशानी ना हो। इसलिए फ्रेंड इसी बात पर वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। यहाँ पर ऊपर की ओर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा क्या ऑफिशियल तरीके से यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो फ्रेंड आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन अपने अकाउंट की जो है आपको फिल कर देनी। चलिए हम आपको फिल करके भी दिखा देते हैं थोड़ा-थोड़ा, वरना आप लोग कहोगे कि यार यहाँ पे हम इसको कैसे फिल करें ताकि आप लोग कोई गलती ना करो। तो फ्रेंड यहाँ पे लिखा हुआ है बैंक। देखिए बैंक का यहाँ पे ऑफिशियल नाम आपको लिख देना, लिखा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ऊपर की ओर लिखा हुआ है, सिंपली आपको सेम टू सेम लिख देना है।
उसके जस्ट आगे आता है ब्रांच। देखिए ब्रांच का मतलब है वहाँ का लोकल एड्रेस, जहाँ पर आपका खाता खुला हुआ है, जहाँ से आपने फॉर्म लिया हुआ है, वहाँ का लोकल एड्रेस जहाँ पे आपकी ब्रांच है, सिचुएटेड है, स्थित है, वहीं का आपको यहाँ पे एड्रेस फिल कर देना है। उसके जस्ट आगे आता है डेट। भाई डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म जो है after the complete full document complete करने के बाद, सबमिट करने के बाद, अटैच करने के बाद ही आपको यहाँ की डेट डालनी है। ऐसा नहीं है कि आप तुरंत बैंक गए, तुरंत आपने इस फॉर्म को लिया, तुरंत डेट डाल दी। भाई अगर आप ऐसा करोगे तो हो सकता है कि आप यहाँ पे कट्टा पिट्टी कर दो वो। इसलिए फ्रेंड, क्योंकि बैंक आपसे कोई ऐसे डॉक्यूमेंट की भी रिक्वायरमेंट कर सकता है जो कि आपके पास प्रेजेंट में ना हो, तो इसलिए फ्रेंड आपको डेट उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म जो है अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। उसके जस्ट नीचे आता है क्या, first applicant name and second applicant name. देखिए इसका मतलब क्या है भाई, इसका मतलब होता है कि अगर आपका खाता ज्वाइंट है तो पहले आपको अपना नाम लिखना है और उसके नीचे जस्ट उस पर्सन का नाम लिखना है जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। अगर आपका खाता ज्वाइंट नहीं है, सिंगल खाता है, सेल्फ खाता है, तो केवल केवल आपको अपना नाम लिखना है और नीचे वाला पोर्शन आपको खाली छोड़ देना है। उसके जस्ट नीचे आता है अकाउंट नंबर। भाई अकाउंट नंबर आपको आपकी पासबुक में दिया गया होगा, आपको न्यूमेरिक में गलती नहीं करनी है। जैसे ही आप अकाउंट नंबर फ्रेंड यहाँ पर फिल करो, आपको एक दो बार चेक कर लेना कहीं ऐसा तो नहीं मैं कोई मिस्टेक कर दिया हूँ। उसके जस्ट आगे आता है मोबाइल नंबर। भाई मोबाइल नंबर सीधी सीधी बात है, यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही आपको फिल करना है। कोई और मोबाइल नंबर अगर आप यहाँ पे फिल कर दोगे फ्रेंड तो हो सकता है कि आपका ये फॉर्म जो है बैंक ऑफिशियल तरीके से रिजेक्ट कर दे। तो इसलिए आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर फिल करना है, भले उसमें रिचार्ज ना हो, भले सिम टूट गई हो, डजेंट मैटर, आपको केवल आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना है। तो फ्रेंड ये तो थी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कि हम फिल कर चुके हैं। बहुत से लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन भी आ रहा होगा कि भाई आपने फिल तो कुछ किया ही नहीं है। तो मेरे दोस्त मैं यहाँ पे किसी भी प्रकार से आपको यहाँ पे फिल करके नहीं दिखा सकता हूँ, कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर सकता हूँ। अगर ऐसा करूँगा तो मुझे यूट्यूब की तरफ से स्ट्राइक मिल सकता है, क्योंकि भाई इससे होता क्या है कि क्राइम को बढ़ावा मिलता है। तो फ्रेंड आप समझ पा रहे होगे, मुझे आशा है कि मैं आपको प्रॉपर गाइड कर रहा हूँ तो आप मुझे फॉलो कर पा रहे होगे। चलिए अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। भाई प्रॉब्लम क्या है हमारी? तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पैंतीसवें नंबर पे देखने के मिल रहा होगा क्या, activate internet banking. Simply आपको इस पर टिक कर देना है। जैसे आप इस पर टिक कर दोगे फ्रेंड, यहाँ पे आपको टिक कर देना और उसके बाद नीचे लिखा हुआ क्या, activate internet banking in the above mention account, यानी आप स्टार्टिंग में जहाँ पे आप अपने डिटेल फिल किए हुए थे इस वाले पृष्ठ पर, यहाँ पे अकाउंट नंबर भी आप फिल किए हुए थे, तो इस अकाउंट नंबर के लिए आपको क्या करना है, internet banking को इनेबल करना है, यानी कह सकते हो कि इसको एक्टिवेट करनी है। और यहाँ पर किट नंबर देखिए, जो हम लोग रजिस्टर किए थे तब जाके आपको एक किट नंबर मिला होगा। भाई ऑफिशियल वेबसाइट पर sbi online dot com वाली जो वेबसाइट है उस पर आप रजिस्टर किए होगे internet banking के लिए, तो आपको एक किट नंबर मिला होगा, वही किट नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है फ्रेंड। किट नंबर आपको फिल कर देना है और उसके बाद करना क्या है, आपको नीचे की ओर आ जाना है। फ्रेंड कहाँ आना है, नीचे की ओर आपको आ जाना है। यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट अकाउंट होल्डर सिग्नेचर, यहाँ पे आपको आपके रजिस्टर्ड सिग्नेचर कर देना है जो कि आपके खाते में लगे हुए हैं, अकाउंट में लगे हुए हैं। अगर आपको नहीं पता कि भाई मेरे अकाउंट में कौन से मेरे सिग्नेचर लगे हैं, तो आपको आपके वहाँ पर एम्प्लॉय से पूछ लेना है कि सर मुझे मेरे सिग्नेचर बता दीजिए, मैं भूल गया हूँ, वो आपको आपके सिग्नेचर बता देंगे।
उसके जस्ट बगल में आता है सेकंड अकाउंट होल्डर सिग्नेचर। भाई देखिए, इसका मतलब है कि अगर आपका खाता ज्वाइंट है, किसी के साथ जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पे आपको उस बंदे की सिग्नेचर लेना है। जैसे कि मैं आपको स्टार्टिंग बताया था कि अगर आपका खाता ज्वाइंट है तभी जाके आपको वहाँ पे दोनों सिग्नेचर लेने पड़ेंगे, दोनों नाम लिखने पड़ेंगे। इसी प्रकार से आपको यहाँ पे सिग्नेचर भी लेने पड़ेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको दूसरे पर्सन के सिग्नेचर लेने हैं जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। अगर आपका खाता जुड़ा हुआ नहीं है, सिंगल खाता है, सेल्फ खाता है, तो ये वाला पोर्शन आपको खाली छोड़ देना है। तो फ्रेंड अभी आपका फॉर्म जो है पूरे तरीके से फिल हो चुका है, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। ज़्यादा दिमाग लगाओगे भाई तो फॉर्म आप गलत कर लोगे, और आपको पता है फ्रेंड कि अगर फॉर्म गलत हो जाता है तो बैंक वाले बहुत नचाते हैं। इसलिए हमको यहाँ पर थोड़ा सा सोच समझ के फॉर्म को फिल करना है, जो कि हम फिल कर चुके हैं। अब आते हैं डॉक्यूमेंट पर। भाई डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे? डॉक्यूमेंट के लिए फ्रेंड आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, आपको आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासबुक की फोटोकॉपी लगा देनी है। इसके अलावा अगर बैंक कोई और डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट करता है तो आप दे दीजिएगा, अदरवाइज ये बेसिक डॉक्यूमेंट जो हैं वो मैं आपको बता दिया हूँ, यही अधिकतर मांगे जाते हैं। तो फ्रेंड अब ये फॉर्म आपको सबमिट कर देना है और कुछ ही समय में आपकी जो internet banking जो सर्विस है वो एक्टिवेट हो जाएगी। तो मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। Thank you so much.